Hello everyone, good evening. क्या हाल चाल है? तो अभी तक हम लोगों की छः क्लास आ चुकी हैं Current Affairs की। आज हमारी ये सेवन्थ क्लास है, जिसमें हम लोग क्या कर रहे हैं कि जो अगस्त मंथ है उसमें जो इम्पोर्टेंट Current Affairs हैं उनको कवर कर रहे हैं। और आई एम ट्राइंग दैट कि हम लोग जो प्रीलिम्स के लिए जो रेलेवेंट है प्लस में मेंस में किस तरीके से उन टॉपिक्स को हम लोग रिलेट कर सकते हैं या फिर कवर कर सकते हैं। और ये जो चीज़ें हम मैं ट्राई कर रहा हूँ कि सिलेबस ओरिएंटेड है कि जो स्कीम अगर न्यूज़ में है या फिर कोई टॉपिक जो है न्यूज़ में है, उनको अपना जो सिलेबस है RAS Mains का चाहे फिर वो प्रीलिम्स का, तो उसी से उसको कनेक्ट करके मैं पढ़ाने का ट्राई कर रहा हूँ। तो देख लेते हैं आज के जो, अ, Current Affairs में है, मैंने ट्राई किया कि कुछ स्कीम्स, क्योंकि ना स्कीम्स बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे, चाहे आप मेंस वाला पेपर देख लेना, इस बार जैसे बहुत पुरानी स्कीम भी आप लोगों से पूछ ली गई थी, फसल बीमा योजना इस बार पूछ ली गई थी, हालांकि कितनी पुरानी न्यूज़ है, पुरानी स्कीम है, but still it means that कि हमारे लिए स्कीम जो है वो इंपॉर्टेंट है, जो हमारी फ्लैगशिप स्कीम्स हैं, मतलब गवर्नमेंट जिन पे बहुत ज़्यादा फोकस करती है, तो उन्हीं में से एक स्कीम है जैसे Jan Dhan Yojana ना। Jan Dhan Yojana आप लोगों ने बहुत बार न्यूज़ में सुना होगा और ये लाइक कि बहुत बड़ा प्रोजेक्ट भी रहा है। सरकार, जो केंद्र सरकार है उसने इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दिया है और इसको बहुत ज़्यादा प्रमोट भी किया है। बेसिकली अगर देखें तो Jan Dhan Yojana जो है 2014 में लॉन्च की गई थी, तो अभी इसको क्या है कि 10 साल कंप्लीट हो गया है। तो ये इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है, क्या है कि 10 साल इसने कंप्लीट कर लिए, इसलिए ये जो स्कीम है वो इम्पोर्टेंट हो गई है हमारे एग्जाम के लिए, वो चाहे फिर मेंस है या फिर हमारा प्रीलिम्स है। अब एक बार इसकी, इसके बारे में देख लेते हैं कि हाँ इससे क्या-क्या पूछने के चांसेस हो सकते हैं। अगर हम लोग बात करें तो ये एक बहुत बड़ा मिशन था, किस लिए, Financial Inclusion के लिए। ये जो टर्म है ना Financial Inclusion, ये भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे सिलेबस के लिए और इसी टर्म से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। जैसे अब आगे देखते हैं, प्रधानमंत्री जो धन, Jan Dhan Yojana जो है वो कब लॉन्च की गई थी, 2014 में लॉन्च की गई थी। क्या था कि है ना, जो इंडियन सिटीजन्स हैं उनको क्या करना है कि बैंकिंग सुविधाएं जो वो प्रदान करवानी है। मतलब क्या है कि चाहे वो रूरल एरिया हो चाहे फिर वो अर्बन एरिया हो, वहाँ पे बैंक फैसिलिटीज़ को प्रोवाइड करवाना है कि हाँ ठीक है, मुझे बैंकिंग की जो फैसिलिटीज़ हैं उनको अवेल करने के लिए दूर ना जाना पड़े, हाँ मेरे पास में ही 5 किलोमीटर के रेडियस में या 10 किलोमीटर के रेडियस में बैंकिंग फैसिलिटीज़ अवेलेबल हो जाएं। इसीलिए क्या था कि ये Jan Dhan Yojana जो स्कीम है वो लॉन्च की गई थी और Financial Inclusion को सेटअप करने के लिए। ओके, इसके ऑब्जेक्टिव्स हम लोगों ने देख लिए कि हाँ एटलीस्ट सबका बैंक अकाउंट हो सके फैमिली में। ओके, फाइनेंशियल लिटरेसी को प्रमोट किया जा सके। आपने देखा हो कल भी हम लोगों ने किया, कवर किया था कि हम इंडिया में क्या है कि फाइनेंशियल लिटरेसी बहुत कम है, हमें ये नहीं पता होता कि हाँ किस तरीके से चीज़ों को मैनेज करना होता है, या फाइनेंस से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो कम समझ आ रही हैं, या फिर हम लोग उस हमें उन चीज़ों के बारे में बताया नहीं जाता कि पैसे कैसे इन्वेस्ट करना है या फिर किस तरीके से बैंकिंग फैसिलिटीज़ को अवेल करना है। तो ये चीज़ें बहुत कम हैं। उसी चीज़ को बढ़ावा देने के लिए, मतलब फाइनेंशियल लिटरेसी को बढ़ावा देने के लिए या प्रमोट करने के लिए ये स्कीम लॉन्च की गई है। देखें तो फाइनेंशियल सर्विसेज जो हैं इजीली अवेलेबल हो जाएं, जैसे क्रेडिट हो गया, इंश्योरेंस हो गया, पेंशन हो गया, इस तरीके की जो फैसिलिटीज़ हैं वो सब लोग अवेल कर सकें। और ये अर्बन और रूरल एरियाज़ दोनों के लिए था, ठीक है। एक्सीडेंट इंश्योरेंस भी कवर किया गया था कि रुपए कार्ड से आप लोग क्या कर सकते हो कि एक्सीडेंट इंश्योरेंस को भी अवेल कर सकते थे। ओके, ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी भी दी गई थी इसमें। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी की अगर बात करें कि जैसे कई बार क्या होता है कि हमें अर्जेंट नीड है लेकिन हमारे बैंक अकाउंट में कोई पैसा नहीं है अभी, बट स्टिल बैंक अकाउंट में भले ही हमारे पास ज़ीरो अमाउंट है, बट स्टिल हम लोग क्या कर सकते हैं कि क्रेडिट कर सकते हैं बैंक अकाउंट से कुछ अमाउंट ऑफ मनी, तो उसी को बोलते हैं, ये फैसिलिटी हमें दी जाती है और इसी को बोलते हैं ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी। ओके, और ये है सपोर्ट करता है हमारा जो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र, जो डीबीटी को और इंडिया ऑल इंडिया में क्या करना है, सेटअप करना है कि कैशलेस इकोनॉमी बनानी है ना, तो इस तरीके के initiative जो हैं वो बहुत हेल्प करते हैं। ओके, तो ये जो कुछ टर्म्स हैं, कीवर्ड्स हैं, वो आपको यूज़ करनी है, जैसे कैशलेस इकोनॉमी हो गया, ओके, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र है या ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी है। अब ये भी आप चीज़ एक वैल्यू एडिशन में आप दे सकते हो कि नंबर कितने नंबर ऑफ अकाउंट्स इस Jan Dhan Yojana के तहत खोले गए हैं, जैसे 50 करोड़ अकाउंट्स Jan Dhan Yojana के तहत खुले हैं। तो ये दिखाता है कि हाँ किस तरीके से गवर्नमेंट जो है इस पर्टिकुलरली स्कीम पर्टिकुलर स्कीम पे बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है और इसके परिणाम भी आ रहे हैं कि Financial Inclusion बढ़ रहा है या फाइनेंशियल लिटरेसी भी प्रमोट हो रही है। तो ये जो स्कीम थी हम लोगों ने देखा कब लॉन्च हुई थी, 2014 में लॉन्च हुई। इसका एम क्या था कि भाई बैंकिंग फैसिलिटीज़ को सब तक पहुंचाना है। ऑब्जेक्टिव की अगर बात करें पर्टिकुलरली तो हर फैमिली में एक ना एक बैंक अकाउंट खोला जाए, ओके, और वो एवरी मेंबर का हो एटलीस्ट, ठीक है। फाइनेंशियल लिटरेसी को प्रमोट करना था। क्रेडिट फैसिलिटीज़ या फाइनेंशियल सर्विसेज हैं जैसे क्रेडिट हो गया, इंश्योरेंस हो गया, पेंशन हो गया, उनको एक्सेस किया जा सके। की फीचर्स में देख लिया था कि रूरल और अर्बन एरियाज दोनों के लिए था पर्टिकुलरली, और एक्सीडेंट इंश्योरेंस भी इसमें कवर किया जाता है रुपए कार्ड के थ्रू, ओके। ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी भी है। तो ये सारी फीचर्स भी देख ली, इसके ऑब्जेक्टिव भी देख लिया, एम भी देख लिया। अब अगर यहाँ से 5 नंबर में क्वेश्चन आता है तो भी आप लोग इसको कर सकते हो, और 2 नंबर में भी आता है तो भी। प्रीलिम्स में कैसे आएगा कि आपसे क्या करेगा कि चाहे तो इसकी डेट चेंज कर देगा या फिर मतलब ईयर चेंज कर देगा या ऑब्जेक्टिव पूछ लेगा कि Jan Dhan Yojana जो है उसका ऑब्जेक्टिव क्या है, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है। अब आ जाते हैं कि Financial Inclusion जो टर्म इसमें यूज़ की गई थी, मैं थोड़ा सा मेंस वाली चीज़ को भी आप लोगों के साथ रिलेट कर देता हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है। Financial Inclusion में आप देखोगे बेसिकली क्या होता है कि भाई सबको फाइनेंशियल फैसिलिटीज़ के प्रोवाइड करवानी है, है ना। फाइनेंशियल फैसिलिटीज़ या सर्विसेज की अगर बात करें, फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करवानी है, okay, at the affordable prices, include करना है फाइनेंशियल सर्विसेज में लोगों को। और क्या है, इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी? हो सकता है कि क्वेश्चन आपसे मेंस में ऐसे पूछ ले कि why we need, कि भाई ज़रूरत क्यों है Financial Inclusion की ज़रूरत क्यों है। तो आपको पता है कि अगर इंसान के पास फाइनेंशियल सिक्योरिटी है या फाइनेंशियल सर्विसेज हैं तो अपने आप चीज़ें इंप्रूव होती हैं। जैसे चाहे वो पॉवर्टी, पॉवर्टी का जो ए साइकिल है ना, पॉवर्टी साइकिल, उसको ब्रेक करता है और वो अपर क्लास में जाता है, या फिर बोले तो जो उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं, जो उसके डेली नीड्स हैं, वो कवर करने लगता है। ओके, पॉवर्टी, पॉवर्टी रिडक्शन में काम आता है, इकोनॉमिक ग्रोथ में काम आएगा, डेवलपमेंट में काम आएगा। इवन, इवन सोसाइटी में अगर आप देखोगे तो जो रिच क्लास है, they are like कि they feel empowered about themselves कि हाँ उनके पास पैसा है और वो जो रोज़मर्रा का जो जीवन है, जो चीज़ें उनको ज़रूरत होती हैं तो वो चीज़ें फुलफिल कर पाते हैं। इवन क्या था कि Financial Inclusion की ओर नोट किया ताकि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बनाई जा सके, अचीव की जा सके, डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजीज़ या फिर इनोवेशन किया जा सके। अगर मान लो किसी के पास पैसा है तो वो जैसे एम एस एम ईज़ में पैसा लगा सकता है, या फिर कोई छोटा सा भी उद्योग अपने आप के अपने घर पे या कहीं पे दोस्तों के साथ मिलकर स्टार्ट कर सकता है। या फिर हम इंडिया ने जो स्कीम लॉन्च की थी, स्टार्टअप इंडिया स्कीम जो है, मिशन स्किल इंडिया स्कीम, तो इस तरीके के जो initiatives हैं वो बहुत प्रमोट होते हैं जब ये होलिस्टिक चीज़ों पे अगर बात की जाए, ऐसे पर्टिकुलर टॉपिक्स पे अगर स्कीम्स बनाई जाएँ तो ये चीज़ें कवर की जा सकती हैं। अब Financial Inclusion हम लोगों के मेंस में हो सकता है कि डेफिनेशन आप लोगों से डायरेक्ट डायरेक्ट पूछी जाए, और पहले पूछी भी गई, मैं दिखाता हूँ, जैसे अभी आगे दिखाऊंगा ये क्वेश्चंस क्या है, किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अब इसके साथ ना ना कुछ कुछ चैलेंजेस भी हैं कि Financial Inclusion को अचीव करने के लिए एक तो लिमिटेड एक्सेस है, बैंकिंग फैसिलिटीज़ आप देखोगे कि हर गांव में या फिर हमें गांव में जो लोग रह रहे हैं उनको बहुत दूर जाना पड़ता है बैंकिंग फैसिलिटीज़ को अवेल करने के लिए। और फाइनेंशियल लिटरेसी नहीं है, आप देखोगे लोगों को पता नहीं है कि किस तरीके से पैसा जो है ट्रांसफ़र किया जाएगा या रिसीव किया जाएगा। फिर देखें तो प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन नहीं होता कि मान लो किसी को बैंक अकाउंट खुलवाना है, अभी तो चलो इजी होगी इन चीज़ें, बट पहले ऐसा होता था कि बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स आपको प्रोवाइड करवाने पड़ते थे तो वो बहुत डिफिकल्ट हो जाता था। ओके, डिजिटल लिटरेसी नहीं है। अब ठीक है बैंक अकाउंट तो खुलवा लिया, लेकिन उन्हें नहीं पता कि नेट बैंकिंग कैसे यूज़ होगी, ओके, कैसे लॉगिन होगा, कहाँ पे ओटीपी आएगा। और आप देख रहे होगे कि ये ओटीपी वाले कितने फ्रॉड्स होते हैं, इसीलिए होते हैं क्योंकि फाइनेंशियल लिटरेसी नहीं है या फिर डिजिटल लिटरेसी नहीं है, पता ही नहीं है कि हाँ वो किसी को भी अपना ओटीपी क्या है वो शेयर कर देते हैं, तो ये एक बड़ा चैलेंज बनता जा रहा है। तो ये चैलेंजेस अगर मान लो पूछ लिए जाएँ कि Financial Inclusion में क्या-क्या चैलेंजेस हैं, तो आपको ये चीज़ें मेंशन करनी है।
लेकिन इन चैलेंजेस को डील करने के लिए या Financial Inclusion को अचीव करने के लिए सरकार ने क्या है, बहुत सारी स्कीम्स चलाई हैं। आप उन स्कीम्स के एज एन एग्जांपल अपने आंसर में लिखोगे, जैसे जेम ट्रिनिटी लिखोगे, बैंक ब्रांचेस खोली हैं, जैसे रीजनल रूरल बैंक्स ओपन किए गए हैं अलग अलग, या कोऑपरेटिव बैंक्स ओपन किए गए हैं, या फिर सेल्फ हेल्प ग्रुप्स बनाए गए हैं। तो these things help us to achieve financial inclusion at different levels in our country. Okay, Kisan credit card कि भाई किसान जो है उसको क्रेडिट मिल सके, उसको लोन मिल सके ईजिली। ओके, तो इस तरीके की सुविधाएं, या फिर स्किल इंडिया मिशन हो गया, या फिर यूपीआई सिस्टम हो गया, ये ऐसे initiative हैं जो हेल्प करते हैं Financial Inclusion को, Inclusion को अचीव करने में। और आप अपने आंसर में एक और चीज़ का भी जिक्र कर सकते हो, आप एस डी जी एट का भी जिक्र कर सकते हो जो कि रिलेटेड है आपका decent work and economic growth. Economic growth में Financial Inclusion बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर Financial Inclusion होता है तो it will definitely leads to economic growth. Okay, तो ये आप एग्जाम्पल्स या फिर इस तरीके से अगर मान लो कोई क्वेश्चन आता है तो आप उसको डील कर सकते हो। अब एक क्वेश्चन जैसे पूछा भी हुआ था कि सोशल और इकोनॉमिक ग्रोथ में किस तरीके से Financial Inclusion हेल्प करता है, तो अभी जो हम लोगों ने चीज़ें डिस्कस की वो चीज़ें आप अपने आंसर में लिख सकते हो। ओके, आगे आ जाते हैं। आप लोगों ने Mudra Scheme के बारे में बहुत बार सुना होगा ना, तो अभी क्या हुआ कि जो अभी बजट आया था तो सेंट्रल गवर्नमेंट का जो बजट था उसमें क्या हुआ कि जो तरुण जो लोन है उसकी जो लिमिट है वो बढ़ा के 10 लाख रुपए से क्या कर दिया गया है, 20 लाख रुपए कर दिया गया है। तो that's a boost to those जिनको छोटे उद्योग लगाने के लिए लोन चाहिए, तो इट्स अ गुड थिंग। अब ये चीज़ के बारे में हमें पता होना चाहिए, ये स्कीम के बारे में हमें पता होना चाहिए कौन कौन सी कैटेगरीज हैं। ये क्वेश्चन आपसे हो सकता है कि मान लो पूछ लिया जाए कि भाई Mudra Scheme के तहत कौन कौन सी कैटेगरीज हैं लोन्स की, तो वो आप लिखिए। तो आपको पता होना चाहिए कि शिशु, किशोर और तरुण, ये आपको लिमिट्स पता होना चाहिए। शिशु में कितने रुपए तक का लोन मिल सकता है, पचास हज़ार रुपये तक का लोन मिल सकता है। किशोर में अगर बात करें तो पचास हज़ार से पाँच लाख रुपए तक का लोन आपको मिल सकता है। अभी जो स्कीम में जो अभी जो चेंजेस किए गए हैं वो क्या किए हैं कि जो तरुण स्कीम थी उसमें पहले क्या था कि पाँच लाख से दस दस लाख रुपए तक का ही लोन आपको मिल सकता था, लेकिन अब इस लिमिट को मतलब बढ़ा के कितना कर दिया गया है, बीस लाख रुपए कर दिया गया है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। ये पॉइंट्स आप अगर उनकी वेबसाइट पे जाओगे अभी तो अभी तो इतना ही आपको मेंशन दिखेगा, ये वेबसाइट से ही मैंने फ़ोटो लिया था। हाँ, एक चीज़ मैं और आपको बताना चाहता हूँ, अगर मान लो आप किसी भी स्कीम के बारे में पढ़ रहे हो ना, तो आप ना सीधा जो मिनिस्ट्री है उस मिनिस्ट्री की ना पोर्टल पे चले जाओ। उस पोर्टल पे जाके आप देखोगे तो अबाउट में कोई भी स्कीम है, सीधा गूगल करो उसको और अबाउट में जाके उस स्कीम के बारे में देख लो, आपको सारी जो फीचर्स हैं कि कौन-कौन सी फीचर्स हैं, या फिर अगर बात करें कि उस स्कीम से रिलेटेड कौन से प्रोविजंस हैं, तो वो सारे वहाँ पे दिए होते हैं। ओके, अच्छे अच्छे आपको इवन ना फ़ोटोज़ भी मिल जाएंगे जो आप सेव कर सकते हो अपने फ़ोन में, और जिनको बाद में रिवीजन टाइम पर वही तो रिवीजन कार्ड्स बन जाते हैं। जब अगर आपके पास ये कार्ड्स हों, हर स्कीम के कार्ड इस तरीके से सेव कर रखेंगे तो वो बहुत हेल्प करता है आपको।
ओके, तो हम लोगों ने देख लिया कि Mudra Scheme में अभी क्या था कि जो तरुण जो कैटेगरी थी लोन्स की, उसमें अमाउंट को 10 लाख रुपए से बढ़ा के कितना कर दिया गया है, 20 लाख रुपए कर दिया गया है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। और इनका जो कैटेगराइजेशन है वो भी एग्जाम में इवन आपसे प्रीलिम्स में क्या करेगा, ये मैच भी करा सकता है कि हाँ शिशु में कितना था, फिर किशोर में कितना था और तरुण में कितना था। Mudra Scheme कब लॉन्च की गई थी, 2015 में लॉन्च की गई थी। बेसिकली वही कि भाई लोन प्रोवाइड करना था जो छोटे या फिर मीडियम साइज या स्मॉल साइज जो एंटरप्राइजेज हैं उनको क्या करना था कि लोन प्रोवाइड करने के लिए ये स्कीम बनाई गई थी। ओके, तो ये चीज़ें हम लोगों ने कवर कर लिया, इसका ऑब्जेक्टिव भी देख लिया, इसका एम भी देख लिया, अभी क्या चेंजेस हुए वो भी देख लिया, कैटेगरीज ऑफ लोन भी देख लिया। तो ये, ये इस तरीके की ये स्कीम का भी एग्जांपल आप अगर मान लो Financial Inclusion की अगर बात आती है तो ये स्कीम भी वहाँ पे आप मेंशन कर सकते हो। आगे आ जाते हैं, तो ये हम लोगों ने देख लिया। अब मैं थोड़ा सा ब्रेनस्टॉर्म आप लोगों के साथ करा देता हूँ कि क्योंकि ना ये बहुत इंपॉर्टेंट, जैसे अभी हम लोग पढ़ के आए हैं तो हमें पहली चीज़ क्या होना पता होना चाहिए कि Financial Inclusion क्या है, कि जो फाइनेंशियल फैसिलिटीज़ हैं वो सबको अवेल करानी है ना। फाइनेंशियल फैसिलिटीज़ कह लो या फिर जो सर्विसेज कह लो वो सबके लिए अवेलेबल होनी चाहिए फॉर ऑल, है ना। तो वही, वही क्या होता है, Financial Inclusion होता है। फिर अगर मान लो इस आपसे पूछ लिया जाए कि इसकी नीड क्या है, अगर नीड की बात करें तो हमने देखा था कि पॉवर्टी रिडक्शन में ये हेल्प करता है, ओके, इकोनॉमिक डेवलपमेंट में या फिर इनोवेशन और टेक्नोलॉजी में, या फिर आप देखोगे कि जो हमारा एस डी जी एट है वो भी मेंशन कर सकते हो आप कि उसको अगर हमें अचीव करना है, वो किससे रिलेटेड था, वो इकोनॉमिक ग्रोथ से रिलेटेड था, तो उसको अचीव करने में भी हमें ये हेल्प करता है। ओके, आप देखोगे कि हमें Financial Inclusion और क्यों है, क्योंकि ना बैंकिंग फैसिलिटीज़ नहीं हैं हमारे देश में, बहुत सारी ऐसी जगहें हैं जहाँ पे अभी भी बैंकिंग फैसिलिटीज़ नहीं पहुँची, तो वहाँ तक बैंकिंग को पहुँचाना, ओके, ताकि सबका अकाउंट हो बैंक में, ओके। या फिर आप बात कर सकते हो कि कैशलेस इकोनॉमी को भी बनाने में भी ये क्या करता है, हेल्प करता है। और कैशलेस इकोनॉमी होती है तो मतलब जो हमारे जो फ्रॉड्स हैं वो रुक सकते हैं, बट स्टिल एक बड़ा चैलेंज आ जाता है फिर वहाँ पे जो डिजिटल लिटरेसी का है वो एक बड़ा चैलेंज है। तो अगर मान लो Financial Inclusion में आपसे चैलेंजेस की अगर बात कर ले तो वो भी आपको पता होना चाहिए। हम लोगों ने पीछे देखे थे क्या, एक तो डिजिटल लिटरेसी नहीं है, दूसरा कि जो फैसिलिटीज़ हैं या फिर सर्विसेज हैं वो अवेलेबल नहीं है, फिर वैसे एजुकेशन हम लोगों को पता ही नहीं है कि हाँ कैसे खुलेंगे, फिर क्रेडिट मिलने के लिए बहुत क्या था कि जो डॉक्यूमेंटेशन वाली जो पार्ट है वो भी अपने आप में एक बड़ा चैलेंज हो जाता है कि हाँ अभी आधार लेके आओ, अभी इनकम सर्टिफिकेट लेके आओ, ये तो ये चैलेंजेस हैं। फिर आप देखोगे कि इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, ओके, कहीं पे मान लो बैंक है तो फिर वहाँ पे नेट बैंकिंग वाली फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है, या फिर इंटरनेट नहीं है, या फिर इलेक्ट्रिसिटी के कारण जो भी चीज़ें, या फिर जो बैंक का जो स्टाफ है, ओके, बैंक के स्टाफ को जो लैपटॉप्स हैं या कंप्यूटर है या जो न्यू टेक्नोलॉजी अभी आ रही है तो वो उससे अवगत नहीं है, उन्हें वो चीज़ें भी एक बड़ा चैलेंज बन जाता है। ओके, तो आप ये देख सकते हो। फिर आपसे अगर मान लो क्वेश्चन में ये भी चीज़ आ जाए, हम लोग तो ब्रेनस्टॉर्म कर रहे हैं ना, तो क्वेश्चन में आ जाए कि कौन कौन से ऐसे initiatives हैं जो सरकार ने लिए, तो आप डिफरेंट डिफरेंट स्कीम, दो स्कीम तो हम लोग ऊपर ही पढ़ के आए हैं, कौन सी, जो प्रधानमंत्री Jan Dhan Yojana है वो हम लोगों ने देखा, फिर हम लोगों ने Mudra Scheme देख लिया जो किस चीज़ के लिए थी, लोन के लिए थी। ओके, ये देख लिया। फिर आप ये भी लिख सकते हो कि जेम ट्रिनिटी जो बात कर रहे थे वो उसके बारे में बात कर सकते हो। फिर आप देख सकते हो कि रीजनल रूरल बैंक्स बनाए गए। फिर हम लोग देख सकते हैं कि और क्या initiative ऐसे हैं जो Financial Inclusion को प्रमोट करने के लिए बनाए गए थे। तो ये चीज़ें देखो, अब ये आप इस स्क्रीन को देखो कि आपको पता चल जाएगा कि हाँ यार कोई भी टॉपिक है तो उसको कैसे करना है हमें। अब यहाँ से अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आप इजीली उसको हैंडल कर सकते हो। अभी हम लोग देखेंगे भी, ये मैंने प्रीलिम्स में जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं पहले उससे रिलेटेड है, मतलब, और ये क्वेश्चन जो उठाए हैं वो क्या है, स्कीम्स के क्वेश्चन उठाए हैं मैंने। तो आप जब कोई स्कीम पढ़ोगे तो उस चीज़ से रिलेटेड आपको ध्यान रखें। मान लो जैसे ये पहल स्कीम है तो उसकी ना फीचर्स दे रखी हैं, हो सकता है कि एक फीचर क्या करे कि वो गलत मेंशन कर देगा और आपसे पूछेगा कि करेक्ट कौन सा है और इनकरेक्ट कौन सा है, तो आपको स्कीम्स की फीचर्स याद करनी है, आप देखना, ठीक है। फिर अगर मान लो कोई स्कीम है पर्टिकुलरली और बहुत फेमस स्कीम हो रही है, वो दूसरी स्टेट्स भी उसको फॉलो कर रही हैं, तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये जो पर्टिकुलर स्कीम है ये किस स्टेट में लॉन्च की गई है, तो वो भी आपको याद करना है। ओके, ऐसे क्वेश्चंस भी कई बार पूछे जा सकते हैं। या फिर जैसे प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना है उसकी सारे स्कीम दे दिया कि कितना प्राइस उनको मिलेगा, कितना क्या चीज़ें हैं, ओके, किन किन को किस किस कैटेगरी में सारी चीज़ें। तो ये क्या बताता है हमें, इस तरीके से पीवाई को जब आप देखते हो तो हमें एक आइडिया होगा कि आप देखना ना, पहल स्कीम हो गया, मंत्री उज्ज्वला योजना हो गया, या फिर chief minister Chiranjeevi health insurance scheme, ये ना बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम्स रही हैं। ऐसा नहीं कि कोई भी रेलिवेंट इररेलिवेंट स्कीम आपसे उठा के पूछ लियो। जो फेमस स्कीम्स हैं जिन पे गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा फोकस किया है वो स्कीम्स ही जनरली पूछी गई हैं। और इनमें भी आप देखो कि डेट से रिलेटेड क्वेश्चन बहुत कम क्वेश्चन है, मैंने तो हालांकि इतने ज़्यादा क्वेश्चन अभी उठाए नहीं, बट हाँ डेट कुछ कुछ जो स्कीम्स है, ईयर हाँ आपको पता होना चाहिए कि कौन से ईयर में कौन सी स्कीम लॉन्च की गई थी, तो वो आप याद कर सकते हो। ओके, ये तो चलो हम लोगों ने प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन देख लिए, मेंस वाले अगर एक बार देख लेते हैं। मेंस में क्या देखो, financial inclusion is imperative for socio economic development, उसको उस पर कमेंट करना था कि जो Financial Inclusion है वो किस तरीके से सोशल और इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है, तो ये आपको बताना। तो अभी हम लोगों ने देखा कि नीड क्यों है, है ना, और या फिर वो किस तरीके से इम्पोर्टेंट है, आप वो सारी चीज़ें लिख सकते हो। इवन अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि क्या इंट्रो में लिखोगे, क्या बॉडी में आपको कौन कौन से पॉइंट्स लिखोगे और कंक्लूड कैसे करोगे। अब कंक्लूड करने में आप ये जो विकसित भारत बनाना है दो हज़ार सैंतालीस तक हमारा जो गोल है, आप इस तरीके के अपने एग्जाम मतलब कंक्लूजन में कीवर्ड्स मेंशन कर सकते हो। ओके, चलो ठीक है, एक क्वेश्चन देख लिया हम लोगों ने। एक क्वेश्चन देखो, what is financial inclusion, मतलब सीधा सीधा आपसे यही पूछ लिया कि Financial Inclusion क्या है। और ये जो है हमारे सिलेबस की टर्म है, हमारे सिलेबस में एज इट इज़ दी हुई है टर्म, तो मतलब हमें क्लियरिटी हो जाती है कि जो सिलेबस में टर्म दी गई हुई है उनकी हमारे पास ना सबकी डेफिनेशंस प्रिपेयर होनी चाहिए, चाहे वो आप इकोनॉमिक्स में बात कर लो, चाहे फिर वो साइंस एंड टेक में बात करना, मतलब जो भी टर्म दी गई है आपके पास ना उसकी डेफिनेशन होनी चाहिए। तो Financial Inclusion पता चले। अब ये देखो, explain the meaning of financial inclusion या इंक्लूसिव ग्रोथ और Financial Inclusion इंडिया, मतलब जो उन दोनों टर्म्स हैं उनकी आपसे डेफिनेशन पूछी गई है, लेकिन आपको इसके साथ साथ क्या है कि इससे रिलेटेड जो एग्जाम्पल्स हैं वो भी आपको प्रिपेयर करना है, चाहे फिर वो स्कीम्स हो गया या फिर कुछ फैक्ट्स आप प्रिपेयर कर सकते हो, जैसे एस डी जी एट। अब आपको अगर मान लो कहीं पे भी आप Financial Inclusion की बात करते हो तो आपके दिमाग में एस डी जी एट आ जाना चाहिए। ओके, तो ये हम लोगों ने इस टॉपिक में ये देखा, जो दो स्कीम पढ़ी अभी हम लोगों ने, जन, एक तो Jan Dhan Yojana और एक हम लोगों ने पढ़ी Mudra Scheme. अब इन स्कीम्स को किस तरीके से में Financial Inclusion जो टॉपिक है वो कवर किया गया, वो भी आपको क्लियर हो गया होगा। ओके, तो चलें आगे, प्रीलिम्स और मेंस के दोनों चीज़ें अभी देख लिया हम लोगों ने। अभी Election Commission of India भी बहुत न्यूज़ में है, क्यों? क्योंकि ना कुछ स्टेट्स में इलेक्शन होने वाले हैं, जैसे कि जम्मू एंड कश्मीर और हरियाणा है, और इवन बाई पोल्स भी हैं अभी राजस्थान में ना। तो ये state election commission of India या सॉरी स्टेट इलेक्शन कमीशन और Election Commission of India दोनों हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। पहले ना मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ कि हाँ इलेक्शंस से किस तरीके से मेंस में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मेंस का मेंस के लिए जो इलेक्शन से रिलेटेड जो Current Affairs है ना वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे आप देखो, what is the role of election commission in article 103 of the constitution of India, तो मतलब सीधा रोल पूछ लिया, ओके, कि किस तरीके से प्रेसिडेंट की, मतलब प्रेसिडेंट एडवाइस लेता है आपके Election Commission of India से, तो आर्टिकल 103 में। इसमें मैं ना एक और चीज़ आप लोगों को बताऊंगा कि प्रीलिम्स और मेंस किस तरीके से रिलेट होता है, वो देखना अभी थोड़ी देर में। Enumerate the arguments advanced in favour of holding simultaneous elections. होता है ना कि वन नेशन वन इलेक्शन की बात कर रहे हैं हम लोग, ओके, और साइमल्टेनियस इलेक्शंस की बात कर रहे हैं कि स्टेट लेजिस्लेशन के और जो सेंटर के जो इलेक्शन है वो एक साथ हो जाए, सेंटर और स्टेट के इलेक्शन क्या है एक साथ हो जाए, तो वो भी न्यूज़ में है, तो उसके आपको पता होना चाहिए कि क्या क्या पॉजिटिव हैं क्या नेगेटिव हैं वो, ओके। फिर a strong Indian democracy needs important reforms in election system, कि इलेक्शन तो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स भी हमारे सिलेबस में है, तो हमें पता होना चाहिए कि हाँ कि किस तरीके के इलेक्टोरल रिफॉर्म्स करने चाहिए ताकि क्या है कि जो हमारा जो डेमोक्रेसी है या जनतंत्र है उसको बढ़ाया जा सके या इम्प्रूव या स्ट्रेंथन किया जा सके। Okay, what is the main function of state election commission, इधर Election Commission of India के बारे में पूछ लिया और इधर क्या पूछा था कि स्टेट इलेक्शन कमीशन का फंक्शन क्या है। तो ये चीज़ें आप लोगों को आइडिया देती हैं कि जब भी मैं मेंस का सिलेबस प्रिपेयर करूँगा या प्रीलिम्स का सिलेबस प्रिपेयर करूँगा तो किस तरीके से इलेक्शन से रिलेटेड अगर कोई चीज़ आती है या फिर Election Commission of India या फिर state election commission of India, sorry state election commission है, उसको मैं कैसे प्रिपेयर करूंगा, या पर्टिकुलरली कोई पार्टी अगर न्यूज़ में है। अब आप देखो ना, प्रीलिम्स में भी अगर आप उठा के देखो, सिंपल मैंने क्या किया था कि कंट्रोल एफ कर दिया, कंट्रोल एफ इलेक्शन करके कंट्रोल एफ किया तो देखा कि बहुत सारे क्वेश्चन जो इलेक्शन से रिलेटेड पूछे गए। अच्छा एक और चीज़ देखो, प्रीलिम्स में पहले आर्टिकल 103 पूछा हुआ है, सेम क्वेश्चन वो क्या कर दिया कि मेंस में पूछ लिया उधर, है ना, मेंस में भी पूछ लिया। तो हाँ ये चीज़ मैंने है ना ज्योग्राफी में भी नोट की थी और अभी पॉलिटी में भी नोट कि जो प्रीलिम्स में कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं या फिर कुछ आर्टिकल्स ऐसे पूछे गए जो सीधा क्या किया नेक्स्ट टू नेक्स्ट ईयर या जब भी मेंस हुआ तो वो मेंस में उठा के पूछ लिया गया। अब जैसे स्टेट इलेक्शन कमीशन है तो उसके बारे में ठीक है दे दिया गया, ये दो पॉइंट दे दिए गए, वहाँ पे भी स्टेट इलेक्शन के बारे में पूछा हुआ है। सेम यहाँ पे स्टेट इलेक्शन कमीशन के बारे में देखो फिर से क्वेश्चन आया हुआ है कि किस तरीके वो सिंगल मेंबर है, कौन से आर्टिकल उसी से रिलेटेड। इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम जो है वो करंट Current Affairs में था तो उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आगे सीधे। स्टेट इलेक्शन कमीशन क्या है, statutory body, constitution, non constitution है, कितने टाइम इलेक्शंस हुए हैं पंचायती राज इंस्टीट्यूशंस के। तो आप देखोगे कि जो इलेक्शंस है, इलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है हमारा प्रीलिम्स और मेंस के लिए। तो अब से आप इलेक्शन से रिलेटेड अगर कोई भी चीज़ है तो वो आपको कवर करनी है। एक बार इसके बारे में भी हम लोग ब्रेनस्टॉर्म कर लेते हैं कि हाँ इलेक्शन कमीशन से कैसे कैसे क्वेश्चंस बन सकते हैं और किस तरीके से हमें प्रीलिम्स या फिर मेंस अगर हम लोग ये पढ़ रहे हैं तो कैसे, जैसे आपको ना याद रखना है कि कौन सा ऐसा आर्टिकल, आप कमेंट करके बताओगे कि Election Commission of India से कौन सा रिलेटेड आर्टिकल है, इसका अपॉइंटमेंट कैसे होता है ये आपको पता होना चाहिए, इसका रिमूवल कैसे होगा, ओके सुप्रीम कोर्ट जज की तरह होगा या फिर किस तरीके से, या फिर जो सिलेक्शन जो कमेटी बनाई गई है तो उस सिलेक्शन कमेटी में, क्योंकि अभी कुछ चेंजेस हुए हैं तो उस सिलेक्शन कमेटी में कौन तीन मेंबर हैं जिनको अपॉइंट किया जो हेल्प करेंगे कि इलेक्शन चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, या फिर ये सिंगल मेंबर बॉडी है या फिर मल्टी मेंबर बॉडी है, कब चेंजेस हुए इसमें, पहले इलेक्शंस कब हुए, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। फिर आपको देखना है कि जो Election Commission of India है उसकी पावर्स क्या क्या हैं, या फिर हम देखें तो उसके फंक्शंस क्या क्या हैं, ये आपको पता होना चाहिए। अभी आप लोग देखोगे कि वीवीपैट न्यूज़ में रहता है, ओके, या फिर जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग ईवीएम्स हैं वो भी हमारी न्यूज़ में रहती हैं कि ये सही हैं या नहीं है, या इनको हैक किया जा सकता है नहीं किया जा सकता है, तो वो पूछा जाता है। या फिर वन नेशन वन इलेक्शन भी न्यूज़ में रहता है, okay, one nation one election. तो इस तरीके के जो टॉपिक्स हैं ये आपको देखने हैं, कौन कौन से आर्टिकल्स मैंने बता ही दिया कि हाँ आपको आर्टिकल्स देखने हैं, ओके, आप कमेंट भी कर सकते हो। ये जब आप ऐसी एक्टिविटी करते हो ना तो आपको क्या है कि सारी चीज़ें रिकॉल हो जाती हैं कि हाँ कैसे कैसे जो हैं इस टॉपिक से रिलेटेड चीज़ें हैं, आप क्या क्या चैलेंजेस हैं अगर हम लोग बात करें, कौन कौन से रिफॉर्म्स किस तरीके से इवोल्व हुए हैं अगर हम लोग particularly election commission of India की ही बात करें, ओके, कैसे चेंज किया है और हम लोग किस तरीके से एक स्ट्रॉन्गेस्ट डेमोक्रेसी बन के आए तो उसमें Election Commission of India का क्या रोल रहा है।
ना। तो ये आप जब रिकॉल करते हो पाँच सात मिनट में आपको चीज़ें पता चल जाती हैं और आपको आइडिया लग जाता है कि हाँ अगर मैं ये टॉपिक पढ़ूंगा तो ऐसे। तो सिमिलर वे में आप स्टेट इलेक्शन कमीशन जो है उसके बारे में चीज़ें प्रिपेयर करोगे, उनकी पावर्स क्या हैं, उनके फंक्शंस क्या हैं, कौन-कौन से आर्टिकल्स हैं, रोल क्या है पर्टिकुलरली, चाहे वो किसी की भी अपॉइंटमेंट में हो कहीं पे, या फिर कोई एडवाइस जब प्रेसिडेंट मांगता है तो वो किस तरीके से कौन-कौन से आर्टिकल से रिलेट की जा-, जाती हैं चीज़ें। तो आपको ये सारी चीज़ें प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए ही ये चीज़ें आपको करनी है, क्योंकि प्रीलिम्स में क्या करेगा कि सीधा आर्टिकल आपसे पूछ लेगा कि कौन सा आर्टिकल है जो इलेक्शन कमीशन की जो अपॉइंटमेंट की बात करता है, या फिर जो इसके टेन्योर की बात करता है, फिर टेन्योर में कितना टेन्योर होगा, ओके छः साल पैंसठ, छः साल होगा, पाँच साल होगा, चार साल होगा, या पैंसठ साल एज हो सकती है, कितनी एज हो सकती है, तो वो भी आपसे पूछा जा सकता है। इवन आपसे कि भाई जो रिमूवल है वो रिमूवल का प्रोसेस क्या है, किस तरीके से रिमूव किया जाएगा, ओके स्पेशल मेजोरिटी लगेगी या सिंपल मेजोरिटी लगेगी, तो इस तरीके के क्वेश्चन हमारे क्या होते हैं कि प्रीलिम्स में आ जाते हैं, तो हमें वो प्रिपेयर करने हैं। ओके, आप कोई भी चीज़ करो, देखो इसमें कितना टाइम लगा हमको, दो तीन मिनट लगती हैं ज़्यादा से ज़्यादा, बट हम रिकॉल कर लेते हैं कि हाँ ये, ये चीज़ें हमें पढ़नी है। अब आ जाते हैं आगे। अभी क्या हुआ कि जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन, उन्होंने ना, अ, जो आर आर बीज़ हैं, रीजनल रूरल बैंक्स हैं, उनकी परफॉर्मेंस को रिव्यू किया, और ये जो मीटिंग थी वो उदयपुर में ली गई थी। ओके, तो अब ये न्यूज़ में आ जाता है पहली चीज़ तो कि आर आर बीज़ क्या होती हैं, हमें ये पता होना चाहिए ना, रीजनल रूरल बैंक्स क्या होते हैं। ओके, ये उन्नीस सौ पचहत्तर में बनाए गए थे बेसिकली। आप अगर सबसे पहले बैंक की बात करें तो वो यूपी में बनाया गया था, मुरादाबाद यूपी में। ओके, और वो कब था, दो अक्टूबर उन्नीस सौ पचहत्तर को पहला बैंक रीजनल रूरल बैंक बनाया गया था। रीजनल रूरल बैंक्स जब भी आप अगर मान लो इकोनॉमिक्स पढ़ते हो तो एक नाम आपको बहुत सुनने को मिलेगा, वो है एम नरसिम्हन। क्यों? क्योंकि जो बैंकिंग रिफॉर्म्स थे, बैंकिंग रिफॉर्म्स में एम नरसिम्हन एक बड़ा नाम है, इन्होंने बहुत सजेशंस दिए हैं, रिकमेंडेशंस दिए हैं कि बैंकिंग सेक्टर को किस तरीके से इम्प्रूव किया जा सकता है। ओके, तो ये देख लिया कि रीजनल रीजनल रूरल बैंक जो हो किसकी रिकमेंड, प्रीलिम्स में हो सकता है क्वेश्चन आ जाए कि रीजनल रूरल बैंक जो हो किस की रिकमेंडेशन पे स्टार्ट हुए थे, या फिर सबसे पहला रीजनल बैंक है वो कहाँ पे हुआ, या फिर ईयर भी पूछा जा सकता है कि कौन से ईयर में। क्यों? क्योंकि ना कई बार क्या होता है कि क्रोनोलॉजी पे बेस भी क्वेश्चन आ जाता है कि क्रोनोलॉजी बताओ आप। ओके, अगर आप ई प्रेजेंट स्टेटस की बात करें तो फोर्टी थ्री आर आर बीज हैं इंडिया में। ओके, सिक्किम और गोवा ऐसी स्टेट हैं जहाँ पे कोई भी रीजनल रूरल बैंक अभी प्रेजेंट में नहीं है। तो ये देख लिया। अभी क्या थी जो निर्मला सीतारमन जी हैं उन्होंने रिव्यू किया है कि किस तरीके से परफॉर्मेंस रही है रीजनल रूरल बैंक्स की। तो ये आप एग्जाम्पल Financial Inclusion जो अभी हम लोग पढ़ के आए हैं ना ऊपर, वहाँ पे भी आप इसका एग्जाम्पल दे सकते हो। वैसे तो अगर मैं देखूँ जो प्रीलिम्स है या फिर मेंस है, बैंकिंग सेक्टर से इतना कोई क्वेश्चन आया नहीं है। ओके, बट स्टिल हमें क्या है कि इनको हम लोग हेल्प, इनकी वजह से या फिर जो इनकी हेल्प ले सकते हैं, अगर हम कोई दूसरा आंसर लिख रहे हैं तो वहाँ पे ये एज ए वैल्यू एडिशन पे हमें काम आ सकता है।
ओके, नॉलेज होनी चाहिए हमें इनकी, ठीक है। तो ये हम लोगों ने देख लिया। ओके, अभी एक और स्कीम है, अभी राजस्थान गवर्नमेंट ने एक स्कीम निकाली है, चीफ मिनिस्टर आयुष्मान जीवन रक्षा योजना। ओके, आयुष्मान जीवन रक्षा योजना बेसिकली आप लोगों ने कई बार देखा होगा, ये ब-, वैसे तो अभी आजकल का जो माहौल है बहुत बेकार है कि लोग ना रील बनाना शुरू कर देते हैं, जो कि दिखाता है कि वो किस तरीके के या किस माइंडसेट के लोग हैं। कोई एक्सीडेंट हुआ तो लोग क्या करते हैं कि रील बनाने लग जाते हैं, जो कि बहुत गलत चीज़ है। अभी सरकार ने क्या किया है कि जो अगर मान लो कोई आप कहीं पे जा रहे हो और कोई एक्सीडेंट आपके सामने हो जाता है और अगर आप उस जो जिसका एक्सीडेंट हुआ उसकी हेल्प करते हो, उसको हॉस्पिटल लेके जाते हो, उसको फर्स्ट एड प्रोवाइड करवाते हो, तो आपको क्या है कि इंसेंटिव अमाउंट सरकार देगी अपनी तरफ से कि आपने जो इंजर्ड पर्सन है उसकी मदद की है। वरना मान लो कोई भी दुर्घटना होगी, लोग क्या करते हैं कि बैठे रहते हैं, देखते रहते हैं, सिर्फ हेल्प करने के लिए लोग नहीं आते। आजकल पता नहीं नेचर ही चेंज हो गया है लोगों का, वो रील बना के ट्विटर पे डालने में ज़्यादा और वो क्या बोलते हैं इंस्टाग्राम पे डालने में ज़्यादा उसको एक्टिव रहते हैं कि हाँ एक्साइटेड रहते हैं कि मेरे को तो रेदर देन कि उसकी हेल्प करने के लिए। अगर आप हेल्प करते हो तो आपको एक पर्टिकुलर अमाउंट मिलेगा, जिसका अमाउंट जो अमाउंट है दस हज़ार रुपये, ठीक है। तो ये राजस्थान गवर्नमेंट की स्कीम है बेसिकली। अगर मान लो एक से ज़्यादा लोग हैं हेल्प करने के लिए तो वो जो अमाउंट है वो इक्वली क्या हो जाएगा, डिवाइड हो जाएगा जितने नंबर ऑफ पर्सनस होंगे। ओके, हाँ, ये अमाउंट उन लोगों को नहीं मिलेगा जो फैमिली मेम्बर्स होंगे ना, मतलब जो इंजर्ड पर्सन है उसके जो फैमिली मेम्बर्स हैं उन लोगों को नहीं मिलेगा ये। तो प्रीलिम्स में कैसे पूछा पूछा जा सकता है आपसे कि आयुष्मान जीवन रक्षा योजना जो है उसमें कितना अमाउंट जो है वो जो हेल्प करने वाला बंदा है उसको मिलेगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और हो सकता है कि एक आधा पॉइंट ऐसा भी आ जाए कि किन को नहीं मिलेगा, तो ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो ये हम लोगों ने देखा हमारे सारे जो आज की जो स्कीम्स थी उस चीज़ से रिलेटेड हम लोगों ने देखा, और ब्रेनस्टॉर्मिंग पे भी हम लोग इसी तरीके से काम करते रहेंगे और ये भी देखते रहेंगे कि हाँ कैसे मेंस और प्रीलिम्स दोनों को रिलेट किया जा सकता है। अभी हमारा एक और प्रोग्राम फिर से स्टार्ट हो रहा है क्यूबिट। वैसे तो मोस्टली स्टूडेंट्स जो हैं हम लोगों से जुड़े हुए हैं वो क्यूबिट को जानते हैं। बेसिकली एक सौ, ये 110 दिन का प्रीलिम्स का प्रोग्राम है, मेंस का भी चलता है। इसमें क्या होगा कि 110 दिन तक आपको तीस एम तीस क्वेश्चंस प्रोवाइड किए जाएंगे। ओके, तीस एम सी क्यूज़ आपको डेली प्रोवाइड किए जाएंगे। प्रॉपर आपका शेड्यूल है। आप अगर मान लो जो अभी जो वैकेंसी की जो वेट कर रहे हो ना यार, अगर आपको लगता है कि नेक्स्ट हंड्रेड डेज़ में या वन हंड्रेड टेन डेज़ में आपको पूरा प्रीलिम्स का सिलेबस जो है वो अच्छे से रिवाइज़ करना है ना, तो आप इसको कर लो। क्योंकि इसमें ना कि आपके पास टारगेट्स होंगे कि यार शाम को टेस्ट आएगा पाँच बजे, आप ऑफलाइन भी कर सकते हो ऑनलाइन भी कर सकते हो। ऑफलाइन जो है हमारी लाइब्रेरी में होता है और ऑनलाइन जो हमारी जो TEJ Civils EdTech की जो एप्लीकेशन है उस पर होता है। तो आप सीधा सीधा आपको पता है कि यार मेरे को आज ये पढ़ना है, ये पर्टिकुलर टॉपिक है, पढ़ूंगा, शाम को इसका टेस्ट आएगा, फिर उसका डिटेल सॉल्यूशन जो पीडीएफ आएगा उसको कर लेंगे।
हम इसमें आपको सोर्सेज बताते हैं कि कौन-कौन से सोर्सेज हैं जो आपको इवन चैप्टर वाइज बता देते हैं कि कौन सा चैप्टर आपको करना है। तो ये जो प्रोग्राम है हमारा, अभी क्या है कि दो सब्जेक्ट्स इसमें कवर हो गए थे, तो फिर से हम लोग इस प्रोग्राम को लॉन्च कर रहे हैं। ये अब जो पहला सब्जेक्ट आएगा वो इंडियन पॉलिटी आएगा, जो कि दो तारीख से स्टार्ट हो रहा है। तो ये प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है। That's all, thank you very much.